जारखन के जमताड़ा में ट्रेन की चपेट में आने से दो लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है जानकारी के मुताबक एक ट्रेन में चिंगारी और मिट्टी उड़ने से लोग घबरा गए उन्हें लगा कि ट्रेन में आग लग गई और उन्हें एक चेन खीच दी खबरा कर दो लोग ट्रेन से उतर गए और एक दूसरी ट्रेन की चपेट में आगए जिनमें एक शक्स की पहचान हो गई है हालंकि प्रिशासे ने साफ कर दिया है कि ट्वेन में आग नहीं लगी थी जान चुके लिए बतीन सदस से जे जी समीती का गठन भी कर दिया गया है आपको बता दें कि जारखन के जम ताड़ा में ये ट्वेन हादसा हुआ है जानकारे मिल पा रही है कि हादसे में दो लोगों की मौत को चुकी है एक अवबा फैली की ट्वेन में आग लग गई जिससे वहाँ पर अफरात अफरी का महौल हो गया लोग खबरा गए ट्वेन से कूदने लगे और जब दो लोग ट्वेन से कूदे तो वो दूसरी ट्वेन की चपेट में आ गए जिसके वज़ा से उन दोनों की मौत हो गई हैं तो फिर हाँ यहां पर गाड़ी खुल के आगे चली गए अभी मौस्त अभी गाड़ी असनसोल पार कर चुकी हो जो मेमू का ड्राइवर था वो बता रहा है हमनों ने कहा पूचा कि भई आपने लोग ने आदमी क्यों नहीं देखा तो बता रहा है वो गोलाई में था और विसल करते हुए आ रहा था लेकिन वो देख नहीं पाया और उससे डैश हो जो जो बदलती हैं तिन का रोग तै करती हैं देश की दशा और दिश्य और डालती हैं आपके जिंदगी पर सीधा असर रखिये हर खबर पर मेरे साथ नजर देखे न्यूज 18 इंडिया मौनिंग प्राइम सिर्फ न्यूज 18 इंडिया पर धुएं के खुबार ने उन्हें पूरे तरीके से घेर लिया जुग्यों में आग लगने की वज़े से वहां रह रह रहे कई लोग इसकी चपेट में आ गए कुछ लोग तो जान बचाने के लिए सड़क पर आ गए जबकि आग को काबू करते वक्त दो दमकल कर्मी भी जखमी हो गए वहां आग कैसे लगी इसका पता नहीं चल सका इधर गुजिरात के पोरबंदर में साड़े तीन हजार किलो ड्रग्स पकड़े गए गुजिरात के पोरबंदर में ATS, NCB और Coast Guard ने मिलकर करीब साड़े तीन हजार किलो ड्रग्स बरामत करने का दावा किया बताय गया कि ये ड्रग्स एक नाव से बरामद हुए इस मामले में पांच लोग गिरफतार किये गए खबरे की गिरफतार किये गए संदिग्द इरान और पाकिस्तान के नागरिक हो सकते हैं इस एहम कारवाई पर ग्रह मंतरी अमिच शाह ने जांच एजिंसियों को बढ़ाई दी उत्तरप्रदेश के अवैद खननन मामले में CBI ने अखिलेश यादव को समंज भेज कर सुबह दिल्ली के दफ्तर में पेश होने का निर्देश दिया जाँच एजिंसी ने उन्हें गवाह के तौर पर पूचताच के लिए बुलाया अवैद खननन का ये मामला 2012 से 2016 के बीच का है जब अखिलेश यादव राजज के सीम थे भारत का दौरा कर रहे टेक कंपनी माइक्रोसोफ्ट के सैसन स्थाबक बिल गेट्स ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर पहुँचे उन्होंने वहां मंगला बस्ती देवी मा के मंदिर में दर्शन किये भारत और जाबान की सेना ने मिलकर राजिस्थान के बीका नेर में धर्मा गार्डियन नाम से मिलिटरी ड्रिल शुरू की इस दोरान दोनों देशों के सैनिकों ने सुरक्षा चुनोतियों से निपटने की तयारी की युद्ध का ये अभ्यास 14 दिन तक चलेगा उधर राजिस्थान के बूंदी में कॉंग्रेस के नेताओं और सैकणों कारेकरताओं ने किसानों के दिल्ली कूच के समर्चन में मार्च किया इस प्रदर्शन में बड़ी संख्या में किसान भी शामिल हुए उन्होंने विरोध जताने के लिए वहाँ जिला अधिकारी के कार्याले की ओर मार्च किया लेकिन पुलिस ने उन्हें रास्ते में रोकने के लिए पूरी ताकत जोंक दी अशोक गेलोज सरकार में मंत्री रहे अशोक चानना के नेतरित्व में कॉंग्रेस के सैक्णों कारे करता और किसान इस मार्च में शामिल हुए नहरेबाजी करते हुए वो लोग जिला अधिकारी के कार्याले की ओर बढ़े लेकिन रास्ते में पुलिस दीवार बन कर खड़ी हो गए दस्वीरों में दिखा कि प्रदर्शनकारी पुलिस वालों से भिड़ गए उनके साथ जम कर धक्का मुक्की की गए इस दोरान पुलिस कर्मियों ने प्रदर्शनकारी को रोकने के लिए पूरी ताकट जूंकी लेकिन लोगों की बेहसाब भीड को वो नहीं रोक पाए प्रदर्शनकारी ने पुलिस का घेरा तोड़ दिया और बैरिकेड को गिराते हुए आगे निकल गए बैरिकेड पार करने के बाद प्रदर्शनकारीयों को देखकर लगा जैसे उन्होंने कोई जंग जित लियो लेकिन उनकी ये खुशी ज़्यादा देर तक नहीं टिकी क्योंकि पुलिस ने बूंदी में जिला अधिकारी के कारियाले की ओर जाने वाले रास्तों में हर जगा बैरिकेड लगा दिया वहां सुरक्षा में 500 से ज़्यादा पुलिस कर्मियों को तैनात कर दिया गया और इसलिए जब कॉंग्रेस के कारकरता आगे बढ़े तो उन्हें रास्ते में पुलिस का और तकड़ा बंदोबस्त देखने को मिला उन लोगों ने एक बार फिर एक जुट होना शुरू कर दिया उन्होंने दोबारा पुलिस के घेरे को तोड़ने के लिए दम लगाया लेकिन प्रदर्शन कारियों को बेकाबू होता देख पुलिस ने उन पर दो तरफ से पानी की बोचार कर दी काफी मेहनत के बाद पुलिस प्रदर्शन कारियों को काबू करने में कामियाब हुई पुलिस ने करीब 200 लोगों को हिरासत में ले लिया इस दोरान प्रदर्शन कर रहे लोगों ने पुलिस के खिलाब भी नारे लगा कॉंग्रेस ने केंद्र सरकार पर किसानों से किया वादा तोड़ने का आरोप लगाया इस पदर्शन में शामिल हुए कॉंग्रेस निताओं ने मांग की कि किसानों को दिल्ली जाने से रोका नहीं जाना चाहिए उदर बिहार के बगहा में नरकटिया गंज गोरकफूर रेलवे रूट पर उस वक्त बड़ा हदसा टल गया जब एक मालगाडी अचानक दो हिस्सों में बढ़ गई इसकी वज़े से वो मालगाडी खरीब एक घंटे तक ट्रैक पर ही खड़ी रही पश्चे मंगाल में बीजेपी के बड़े नेताओं ने राजज में बड़ी संख्या में फरजी मतदाताओं के होने का आरोफ लगाया और इस सिलसले में चुनाव आयोग को एक चिठी लिखी राजज में लेफ्ट का गडबंधन और कॉंग्रिस का गडबंधन अलग-अलग चुनाव लड़ रहा है और उसी समय उनकी दिल्चस्प मुलाकात हुई क्योंकि आरजजेडी नेता भाई विरेंद्र ने समराट चौदरी की मौजूदगी में नितीश को आरजेडी की रैली में शामिल होने का न्योता दे दिया बिहार विधान सवा के बाहर हुई इस दिल्चस्प मुलाकात ने सब का ध्यान की जाए क्योंकि जब समराट चौदरी और नितीश कुमार गाड़ी से उतरे तो भाई विरेंद्र पहले से वहां मौजूद थे समराट चौदरी ने उनसे हाथ भी मिला है और इसी दोरान भाई विरेंद्र ने नितीश को आरजेडी की रैली का न्योता दिया लेकिन नितीश ने कोई जवाट प्रदेश में कॉंग्रस के विधायकों से बात करने के बाद आज हाई कमान को रिपोर्ट्स देंगे कॉंग्रस के दोनों अब्जर्वर भुपेंद्र सिंग हुड़ा ने सब ठीक होने का किया दावा विक्रम अदित्य सिंग ने का सीम पर नहीं डालेंगे इस्तीफा मन्जूर करने का दबाव जब तक इसका निर्ने नहीं लिया जाता तब तक मैं अपनी रेजिगनेशन को प्रेस नहीं करूंगा और और भी बात करेंगे बिदाए को अभी क्या इंपूट है सब्सक्राइब ठीक है झालेंगक करेंगे इसक्षाह भी करेंगे और आक मैं रेजियम से ढदिए एंपूछा र च्छन चैन 사 State Heir झाल झाल